हेलो दोस्तों, आज हम करेंगे मॉक टेस्ट। अगर आपको किसी भी एग्जाम को क्लियर करना है तो मॉक टेस्ट देना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मॉक टेस्ट देने से आपको पता चल जाता है कि आपकी तैयारी किस लेवल पर पहुंच गई। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन पर, और ये क्वेश्चन शुरू हुआ है हरियाणा करंट अफेयर से, क्योंकि एचएससी अपने एग्जाम में हरियाणा करंट अफेयर भी पूछती है और ये महत्वपूर्ण रो, रोल अदा करती है हरियाणा करंट अफेयर भी आपका सिलेक्शन करवाने में। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन पर। हरियाणा की पहली महिला सांसद जिनका हाल ही में निधन हो गया, तो वह कौन थी? तो राइट आंसर ऑप्शन ए, वह चंद्रावती थी, जो हरियाणा की पहली महिला सांसद बनी थी। इनके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको बता देता हूँ जो आपकी एग्जाम में हेल्प करेंगी। चंद्रावती हरियाणा की पहली महिला सांसद थी जिनका जन्म 3 सितंबर 1928 को दादरी के डालावास गांव में हुआ था और हरियाणा की पहली महिला सांसद भिवानी लोकसभा से उन्नीस सौ सतहत्तर में चुनाव जीता था और हरियाणा विधानसभा की पहली महिला विधायक भी रह चुकी है, उन्नीस सौ चौंसठ उन्नीस सौ छियासठ में बनी थी और उन्नीस सौ सतहत्तर में हरियाणा जनता पार्टी की अध्यक्ष भी रह चुकी है। और इस, इसके अलावा हरियाणा हरि, पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट की पहली महिला वकील भी थी चंद्रावती। और उन्नीस सौ सतहत्तर में भिवानी लोकसभा क्षेत्र से चुनाव में सड़सठ पॉइंट बासठ प्रतिशत वोट हासिल करके रिकॉर्ड बनाया था इन्होंने और दो लाख नवासी हज़ार एक सौ पैंतीस वोट लेकर पूर्व मुख्यमंत्री बंसीलाल को हराया और अपने नाम जीत हासिल की। और पंडुचेरी की उपराज्यपाल भी रह चुकी है उन्नीस सौ नब्बे में। आपको ये भी याद रखना इंपॉर्टेंट जानकारी है इनसे संबंधित। और अच्छे से अपने एग्जामों में हरियाणा करंट अफेयर से भी क्वेश्चन करती है। तो हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, और ये भी क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हरियाणा का पहला लाल डोरा मुक्त गांव कौन सा है? तो हरियाणा का पहला लाल डोरा मुक्त गांव कौन सा बना? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, सिरसी गांव हरियाणा का पहला लाल डोरा मुक्त गांव बना है। और ये कहाँ पर, किस जिले में है? तो करनाल जिले का सिरसी गांव हरियाणा का पहला लाल डोरा गांव है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 3 है, हरियाणा की किस बेटी को एस I S T Japan में टेन्योर ट्रैक रिसर्च साइंटिस्ट के रूप में चुना गया? तो किसे चुना गया है? तो इसका राइट आंसर होगा option A, doctor Priyanka Jute को पंजाब में टेन्योर ट्रैक रिसर्च साइंटिस्ट के रूप में चुना गया है। इसके बारे में कुछ जान लेते हैं। डॉक्टर प्रियंका को जापान के एस I T Tsukuba विज्ञान नगर में नव स्थापित global zero emission research centre में सीनियर रिसर्च या प्रोफेसर के पद पर भी नियुक्त किया गया है। और इन्होंने हिसार के गवर्नमेंट कॉलेज से ग्रेजुएशन की थी, आपको यह भी ध्यान में रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हरियाणा के किस जिले में institute of business management and agropreneurship की स्थापना होगी? तो किस जिले में स्थापना की जाएगी इस इंस्टीट्यूट की? तो राइट आंसर ऑप्शन ए, गुरुग्राम में institute of business management and agropreneurship की स्थापना की जाएगी। और यह क्या है?
इसके बारे में पढ़ लेते हैं डिटेल से। कृषि क्षेत्र में व्यापार और प्रबंधन के लिए प्रदेश के युवाओं को प्रशिक्षित करने के लिए गुरुग्राम में institute of business management and agropreneurship की स्थापना की जाएगी। इसके लिए गांव दौलताबाद में जगह चुनित की है। तो फरीदाबाद के गांव दौलताबाद में इस इंस्टीट्यूट को स्थापित किया जाएगा और यह Haryana agro industries corporation limited की सहायता से स्थापित किया जाएगा। और इसकी स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में हुई थी और उसका चेयरमैन है राकेश दौलताबाद। आपको ये भी ध्यान में रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। DSA digital subtraction angiography lab की स्थापना कहाँ की गई है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, चंडीगढ़ पीजीआई में इस लैब की स्थापना की गई है। और इस लैब के बारे में पढ़ लेते हैं और ये इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन भी आपके लिए। चंडीगढ़ पीजीआई में रेडियो डायग्नोसिस और इमेजिंग डिपार्टमेंट में डिजिटल सब्ट्रैक्शन एंजियोग्राफी या डीएसए लैब की स्थापना की गई है। इस लैब के माध्यम से माध्यम से नई दवाइयों का ट्रायल पशुओं पर आसानी से किया जा सकता है और इसी इसके बाद इस दवाइयों का ट्रायल मनुष्य पे भी किया जा सकता है। और उस मशीन के माध्यम से ब्रेन, लीवर, किडनी की एंजियोग्राफी करने में सहायता मिलेगी और रुकी हुई धमनियों को खोलने और धमनियों को लीकेज को और सटीक कीमोथेरेपी में इस मशीन का या इस लैब का प्रयोग किया जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब कुछ साइंस के क्वेश्चन आ चुके हैं क्योंकि एचएससी भी अब अपडेट हो चुकी है। कल ही Haryana gk से आपका सिलेक्शन नहीं होगा, आपको चारों तरफ से सभी सभी विषयों में अच्छी पकड़ बनानी पड़ेगी। इसलिए अगर आपको सिलेक्शन पाना है तो साइंस के क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। तो चलते हैं पहले साइंस के क्वेश्चन पर। बायोगैस का मुख्य अवयव क्या है? नहीं, बायोगैस में सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है? तो आपको बताना। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, बायोगैस में सबसे ज़्यादा मीथेन पाई जाती है। मीथेन का फार्मूला है सी एच फोर और इसके बाद इसके बाद पाई जाती है carbon dioxide, C O two, nitrogen भी पाई जाती है इसमें, आपको ये भी ध्यान में रखना। और हाइड्रोजन पाई जाती है, लेकिन सबसे ज़्यादा पाई जाती है मीथेन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। जब हम वायुमंडल में ऊपर की ओर जाते हैं तो क्या होता है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, ताप व दाब दोनों घटने लगते हैं जब हम वायुमंडल में ऊपर की ओर जाते हैं। ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ, नेत्र में लेंस के फोकस दूरी किस द्वारा सही की जा सकती है? तो नेत्र के लेंस में फोकस दूरी किस द्वारा सही रखी जा सकती है? तो उसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, सिलियरी मांसपेशियों के द्वारा नेत्र के लेंस की फोकस दूरी सही रखी जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आपको कमेंट करके यह भी बताना कि आपके कितने क्वेश्चन ठीक पाए हैं। हम भी देखना चाहते हैं कि आपकी तैयारी किस लेवल पर पहुंच चुकी है और आप सिलेक्शन के कितने नज़दीक हैं, ताकि हम आपके लिए और भी अच्छे बेहतर क्वेश्चन ला सकें।
तो क्वेश्चन नंबर नौ है, सूखी बर्फ या ड्राई आइस क्या होती है? तो किसे कहा जाता है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, कार्बन डाइऑक्साइड को सूखी बर्फ या ठोस बर्फ कहा जाता है, सी ओ टू को, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। साधारण नमक का वैज्ञानिक नाम क्या है? साधारण नमक का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, सोडियम क्लोराइड को साधारण नमक कहा जाता है, एन ए सी एल इसका फार्मूला है। और सोडियम बाइकार्बोनेट को कहा जाता है बेकिंग सोडा, जिसका फार्मूला है N A H C O three. आपको ये भी ध्यान में रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, लुढ़कती हुई गेंद कुछ देर में लुढ़-, लुढ़कने के बाद रुक जाती है, निम्नलिखित में से किस कारण? अगर हम किसी गेंद को फेंक देते हैं तो वह कुछ देर चलने के बाद रुक जाती है, वह किस कारण रुक जाती है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, वह घर्षण बल के कारण रुक जाती है, क्योंकि उसका ज़मीन से या किसी भी धरातल से टकराव होता है और उसका घर्षण होता है, तो इसकी वजह से वह रुक जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संगमरमर किसका रूप है? तो संगमरमर किसका रूप है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, चूना पत्थर। संगमरमर चूना पत्थर या लाइमस्टोन का रूप होती है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, शहरों में तालाब का पानी शुद्ध करने के लिए कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? तो किसका उपयोग किया जाता है आपको शायद पता होगा, तो क्लोरीन, क्लोरीन का, का उपयोग किया जाता है गंदे पानी को शुद्ध करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोहे में जंग लगने का मुख्य कारण क्या है? तो लोहे में जंग लगने का मुख्य कारण क्या होता है? तो right answer option A, oxygen और नमी लोहे में जंग लगने के दो महत्वपूर्ण कारक हैं। और एक क्वेश्चन में पूछा जाता है कि जब लोहे में जंग लगता है तो उसके वजन में बढ़ावट घटता है तो बढ़ता है, तो शुरुआत में उसका वजन बढ़ता है लेकिन बाद में घट जाता है, आपको ये भी ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुपोषण में सबसे अधिक किसकी कमी होती है? जो भी बच्चे कुपोषण के या कुपोषण के शिकार होते हैं उसमें सबसे अधिक किसकी कमी होती है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, उसमें प्रोटीन की कमी पाई जाती है, तभी कुपोषण का शिकार होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोबोट क्या है? एक प्रकार का रॉकेट है, लोहे से बना एक ढांचा है, मनुष्य से मिलता जुलता एक यंत्र है जो आदेशानुसार काम करता है, एक मशीन है जो अपने अनुसार काम करती है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, मनुष्य से मिलता जुलता एक यंत्र होता है जो आदेश यानी कि जो हम आदेश देंगे वही कार्य करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो समांतर दर्पणों के बीच प्रतिबिंब बनते हैं, तो दो समांतरों को जब ऐसे रखा जाता है तो उनमें कितने प्रतिबिंब बने बन जाते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, उसमें अनंत प्रतिबिंब बनेंगे दो समांतर दर्पणों के बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब कोई जहाज नदी में से समुद्र में प्रवेश करता है तो क्या होता है? जब कोई जहाज नदी में से समुद्र में प्रवेश करता है तो क्या होता है? तो राइट आंसर होगा ए, वह ऊपर उठ जाता है।
क्योंकि समुद्र के पानी का घनत्व नदी के पानी के घनत्व से कम होता है, इस कारण वह ऊपर उठ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी पर कोई गतिशील पिंड विराम अवस्था में निम्नलिखित में से किस कारण आता है? अगर कोई वस्तु चल रही है और वह विराम अवस्था में आ जाए तो वह किस कारण होती है? गुरुत्वाकर्षण, गुरुत्व बल के कारण, समय के कारण, घर्षण के कारण या जड़त्वीय नियम के कारण? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, वह घर्षण बल के कारण विराम अवस्था में आ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर बीस है, क्या कारण है कि गेंद किसी ऊंचे स्थान पर अधिक उछलती है? यानी कि जब हम पहाड़ों पर ले जाकर गेंद को उछालते हैं तो अधिक उछलती है, या क्यों उछलती है, तो क्या कारण है इसका? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, क्योंकि ऊंचे स्थानों पर गुरुत्वाकर्षण बल कम होता है, इसलिए वह अधिक उछलती है। अगर हम उसे चांद पर ले जाएंगे तो वह और भी अधिक उछलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब Haryana gk क्वेश्चन शुरू हुए हैं। हरियाणा प्रदेश के कृषि विश्वविद्यालय हिसार में धान पर शोध कार्य कब शुरू हुआ था? तो हरियाणा के एच यूनिवर्सिटी में धान पर शोध कार्य कब शुरू हुआ था? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, 1970 में ही धान पर शोध हुआ था और यह दो फरवरी उन्नीस सौ सत्तर में एच यूनिवर्सिटी की स्थापना की थी, की थी चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी की। और उसका वाइस चांसलर कौन है वर्तमान में? तो समर सिंह है इसका वाइस चांसलर है वर्तमान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्थान पर गन्ना मिल है? तो इनमें से किस स्थान पर गन्ना मिल है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, शाहाबाद मारकंडा में गन्ना मिल स्थापित है और उसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरासी पचासी में हुई थी। आपको ये भी ध्यान में रखना है। शाहाबाद कुरुक्षेत्र में पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा की जवाहरलाल नहर किस नहर से निकाली गई है? जो भी है हरियाणा की जवाहरलाल नेहरू नहर है किस नहर से निकाली गई है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, यह भाखड़ा नहर से निकाली गई है और भाखड़ा नहर को सतलुज नदी पर बांध बनाकर वहां से निकाला गया है और भाखड़ा नहर से जवाहरलाल नेहरू नहर निकाली गई और इसे भिवानी नहर भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा तिलक का संस्थापक कौन था? हरियाणा तिलक का संस्थापक कौन था? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, पंडित श्री राम शर्मा ने हरियाणा तिलक नाम से एक पत्र या समाचार पत्र निकाला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में कहाँ पर ऑस्ट्रेलियन केंद्र है? तो हरियाणा में कहाँ पर ऑस्ट्रेलियन केंद्र है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, यह टोहाना में स्थित है, हिसार, हिसार के टोहाना में स्थित है ऑस्ट्रेलियन केंद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में निम्नलिखित में से किस स्थान पर सहकारी दूध संयंत्र खुले हुए हैं? तो उनमें से किस स्थान पर सहकारी दूध संयंत्र खुले हुए हैं? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी स्थानों पर सहकारी दूध संयंत्र खुले हुए हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह कौन सा है, वह कौन सा नगर है जिनका नामकरण फकीर पर हुआ? इनके फकीर के नाम पर किसका नाम रखा गया है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। आपके लिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और आपको शायद कम पता होगा। फकीर के नाम पर दुजाना नाम रखा गया है, दुजाना का नाम फकीर के नाम पर हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा गोवंश संरक्षण एवं गो संवर्धन एक्ट किस साल में लागू हुआ था? तो किस साल में लागू हुआ था? तो इसका right answer option B, Haryana गो संरक्षण और गो संवर्धन एक्ट 2015 में लागू किया गया था। और 2015 में मुख्यमंत्री कौन थे? तो मनोहर लाल खट्टर उस समय मुख्यमंत्री थे। और कृषि मंत्री कौन थे, यानी कि पशुपालन मंत्री कौन थे उस टाइम? तो ओपी धनखड़ पशुपालन मंत्री थे या कृषि मंत्री थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली अलवर मार्ग पर अरावली की पहाड़ियों के मध्य हरियाणा का कौन सा प्रसिद्ध पर्यटक स्थल है? तो इनमें से कौन सा प्रसिद्ध पर्यटक स्थल है दिल्ली अलवर मार्ग पर अरावली की पहाड़ियों के बीच में? बताना। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, तो वहाँ पर सोहना पाया जाता है और सोहना में ही एक डबल ट्रैकर विद्युत से चलने वाली ट्रेन बनाई गई है जो विश्व की पहली, आपको ये भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यमुनानगर में यमुना गैस लिमिटेड की स्थापना कब हुई थी? तो कब की गई थी? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, उन्नीस सौ तिहत्तर में यमुना गैस लिमिटेड की स्थापना की गई थी यमुनानगर में। और यमुनानगर में कपाल मोचन गुरुद्वारा भी आपको ध्यान में रखना है और चनेटी का सपूत भी यमुनानगर में ही है, आपको ये भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब साइंस के क्वेश्चन शुरू हो गए फिर से, क्योंकि साइंस के क्वेश्चन अब एचएससी अधिक पूछती है ताकि कंपटीशन ज़्यादा हो है और बच्चे को बाहर निकाला जा सके एग्जाम से, इसलिए टफ से टफ क्वेश्चन लाती है। मात्रा के साथ निम्नलिखित में से कौन सा भौतिक गुण प्रभावित नहीं होता? तो राइट आंसर क्या होगा इसका? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी, घनत्व। इनकी मात्रा चाहे कितनी भी हो लेकिन उसका घनत्व पर कोई फर्क नहीं पड़ता, द्रव्यमान पर फर्क पड़ता है बाहर पर, क्योंकि अगर घन मात्रा ज़्यादा होगी तो बाहर भी ज़्यादा होगा, दो द्रव्यमान भी, लेकिन उसका घनत्व समान रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब सूर्य की रोशनी किसी प्रिज्म में से होकर गुजरती है तो बताइए निम्नलिखित में से किस रंग का अपवर्तन सबसे अधिक होता है? तो किस रंग का अपवर्तन सबसे ज़्यादा होता है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, नीले रंग का अपवर्तन सबसे ज़्यादा होता है। और आपको ये भी ध्यान रखना है, नीले रंग का अपवर्तन सबसे ज़्यादा होता है लेकिन इसका तरंगदैर्ध्य सबसे कम होता है, और लाल रंग का तरंगदैर्घ्य सबसे ज़्यादा होता है, इसलिए इसे जो भी चौराहे पर लाल लाइट लगी होती है, लाल बत्ती यानी कि ट्रैफिक सिग्नल, इसलिए लाल का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेक नंबर संबंधित है, तो मेक नंबर क्या है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, हवाई जहाज़ों की गति से संबंधित है यह मेक नंबर, यानी कि हवाई जहाज की गति को इन मेक नंबरों में डिनोट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, जब भी कोई मनुष्य रोशनी से अंधेरे कमरे में घुसता है तो उस समय कुछ समय तक दिखाई नहीं देता उसे, बाद में उसे दिखाई देना शुरू हो जाता है, या क्यों होता है? तो इसका राइट आंसर है उसकी आंख की आयरिस या पुतली सुड़क सुकड़ जाती, इसलिए उसे दिखाई नहीं देता और बाद में दिखाई देने लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पैंतीस, बिजली के हीटरों में नाइक्रोम धातु का तत्व क्यों उपयोग में लाया जाता है? क्यों उपयोग में लाया जाता है? उसकी प्रतिरोधकता अधिक होता है इसलिए, उसका गलनांक इसीलिए, या उसमें अधिक शक्तिशाली विद्युत द्वारा प्रभावित हो सकती है इसलिए। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी, इनकी तीनों के कारण उसका उपयोग लाया जा, जा सकता है बिजली के हीटर तारों में। और नाइक्रोम होता है नहीं जो ये हीटर का तार, ये निकल, निकल प्लस में क्रोमियम, क्रोमियम से मिलकर इस नाइक्रोम के तार को बनाया जाता है। आपको ये भी ध्यान रखना, कई बार ये क्वेश्चन आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एंजाइम अग्नाशय में पाया जाता है? तो इनमें से कौन सा एंजाइम अग्नाशय में पाया जाता है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, लाइपेस, ट्रिप्सिन और कमाइट्रोप्सिन, ये तीनों एंजाइम अग्नाशय में पाए जाते हैं और ये मुख्यतः वसा का पाचन करता है लाइपेज, आपको ये भी ध्यान रखना है। और अग्नाशय में पाया जाता है और अग्नाशय में एक इंसुलिन हार्मोन पाया जाता है जिसे इसे अग्नाशय को लैंगरहैंस का द्वीप भी कहा जाता है, आपको ये भी ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह प्रक्रिया जिसके द्वारा मनुष्य सांस ग्रहण करता है और छोड़ता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा श्वासोच्छ्वास प्रक्रिया कहते हैं उसे हिंदी में। आपके क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है ये, ये साइंस का है लेकिन आप इसे हिंदी में मिक्स किया गया है, उसे श्वासोच्छ्वास कहते हैं। और इसे इंग्लिश में कहा जाता है तो इसे कहते हैं श्वसन तंत्र या रेस्पिरेटरी सिस्टम। आप उजल गए थे नहीं इस क्वेश्चन में, ऐसे ही क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका प्राय किसका उपयोग करती है? यानी कि जब भी कोशिका को ऊर्जा चाहिए तो वह किसका उत्पादन करती है, तो किसकी जरूरत होती है? राइट आंसर ऑप्शन बी, यानी कि ग्लूकोज से हमें तुरंत एनर्जी मिलती है इसलिए हम ग्लूकोज का उपयोग करते हैं। अन-, एनर्जी वसा में भी होती है लेकिन वह धीरे धीरे मिलती है और ग्लूकोज से ज़्यादा ऊर्जा और तीव्र गति से मिलती है, इसलिए ग्लूकोज का उपयोग किया जाता है। आपने देखा होगा कि खिलाड़ी जो भी जिम में जाते हैं वो ग्लूकोज की बोतल लिए होते हैं ताकि तुरंत या एनर्जी मिल सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अभिक्रिया द्वारा पौधे में ऑक्सीजन बाहरी वातावरण से कोशिका में पहुंचता है? तो किस अभिक्रिया के कारण पहुंचता है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, विसरण अभिक्रिया के द्वारा पौधे में बाहरी वातावरण से ऑक्सीजन जाती है। वैसे तो पौधे ऑक्सीजन छोड़ते हैं लेकिन उन्हें भी जरूरत पड़ती कभी-कभी भोजन या कुछ और करने के लिए, तो विस-, विसरण अभिक्रिया के द्वारा वे ऑक्सीजन को ग्रहण करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वसन की अभिक्रिया में खाद्य पदार्थों की परिणति क्या होती है?
तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए, श्वसन पद तो श्वसन की विक्रिया में खाद्य पदार्थों की परिणति विघटन की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाद्य पदार्थों का पौधे में संतरण का मुख्य रूप कौन सा है? तो पौधे खाद्य पदार्थों में संतरण कैसे करते हैं? तो उसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, सुक्रोज माध्यम से, सुक्रोज माध्यम से पौधों में खाद्य पदार्थों का संतरण होता है, यानी कि खाद्य पदार्थों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप कितना होता है? तो ब्लड प्रेशर की कितना होता है मनुष्य का? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, 120 और 180 होता है, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा 120 और कम से कम 180 होता है। इससे ऊपर नीचे जाता है तो आदमी के, के साथ बुरी से बुरी दुर्घटना या मौत भी हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के मस्तिष्क की सबसे बाहरी झिल्ली कौन सी होती है? तो सबसे बाहरी झिल्ली कौन सी होती है? तो राइट आंसर है ऑप्शन सी, ड्यूरामीटर होती है मनुष्य के मस्तिष्क की सबसे बाहरी झिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के सूंघने की अक्षमता को नियंत्रित करता है। तो कौन नियंत्रित करता है मनुष्य के सूंघने की अक्षमता को? तो राइट आंसर ऑप्शन बी, घ्राणेंद्रिय पाली, यानी कि घ्राणेंद्रिय पाली मनुष्य की सूंघने की अक्षमता को नियंत्रित करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य में बुद्धि व चतुराई का केंद्र क्या होता है? तो इनमें से बुद्धि और चतुराई का केंद्र कौन सा होता है? तो मनुष्य के मस्तिष्क में बुद्धि और चतुराई का केंद्र, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, सेरिब्रम मनुष्य में बुद्धि और चतुराई का केंद्र पाया जाता है। और यह मनुष्य में, आपको यह भी ध्यान में रखना है, यह मनुष्य के परमस्तिष्क प्रतिशत परमस्तिष्क भाग में पाया जाता है और यह मनुष्य का सबसे बड़ा भाग होता है, यानी कि दो तिहाई भाग होता है सेरिब्रम या परमस्तिष्क मस्तिष्क। नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये उसके बारे में कुछ एक्स्ट्रा बता देता हूँ। ये हाइपोथैलेमस से हमारी भूख प्यास को नियंत्रित करती है और ये पीयूष ग्रंथि से होने वाले रिलीज हार्मोन को भी नियंत्रित करती है। आपको ये भी ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब कुछ क्वेश्चन नेशनल करंट अफेयर की भी आए हैं, ये भी एचएससी पूछती है, तो इन्हें भी पढ़ लेते हैं। निम्न में से किस देश की संसद ने हाल ही में क्लाइमेट इमरजेंसी बिल पारित किया है? तो किस देश की संसद ने पारित किया है क्लाइमेट इमरजेंसी बिल पास? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, न्यूजीलैंड देश ने क्लाइमेट इमरजेंसी बिल पारित किया है वर्तमान में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मालदीव की जगह कौन सा देश हिंद महासागर द्वीप खेल 2023 की मेजबानी करेगा? तो पहले तो मेजबानी हिंद मालदीव करने जा रहा था, लेकिन अब उसे बदलकर कौन सा देश करेगा? तो right answer option B, Madagascar देश अब 2023 में होने वाले हिंद महासागर द्वीप खेल की मेजबानी करेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश के बीच स्वाधीनता सड़क शुरू की जाएगी? तो किस देश के बीच शुरू की जाएगी? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी, यह बांग्लादेश और भारत के बीच में स्वाधीनता सड़क शुरू की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अबू धाबी ग्रैंड प्रिक्स 2020 किसने जीता है? तो किसने जीता है? तो right answer option B Max Verstappen ने अबू धाबी ग्रैंड प्रिक्स 2020 जीता और दूसरे नंबर पर आया है वोल्टेरी बोटास, तीसरे पर नंबर पर आया है लुइस हैमिल्टन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मालाबार नौसैनिक अभ्यास भारत और किन देश की तीन देश सेनाओं के बीच में आयोजित हुआ? तो किन देश की सेनाओं के बीच में आयोजित हुआ? तो राइट आंसर ऑप्शन डी उपरोक्त सभी, यानी कि अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया के बीच मालाबार नौसैनिक अभ्यास शुरू हुआ, यानी कि समाप्त या आयोजित हुआ भारत और इन तीन देशों के बीच में यह मालाबार नौसैनिक अभ्यास हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब कुछ question history, geography, political, economics से जो आपके एग्जाम में हेल्प करेंगे। बिहार प्रदेश को किस मुगल शासक ने सर्वप्रथम जीता था? तो उनमें से किस मुगल शासक ने सर्वप्रथम बिहार को जीता था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। तो राइट आंसर ऑप्शन या किस वंश ने जीता था? तो right answer option B Khilji वंश ने बिहार प्रदेश को सबसे पहले जीता था। सॉरी, यह मुगल नहीं मुस्लिम है। मुस्लिम वंश में खिलजी वंश ने सबसे पहले जीता था। और खिलजी वंश में किसने? तो अलाउद्दीन खिलजी ने बिहार को सबसे पहले जीता था। और खिलजी वंश की स्थापना की थी जलालुद्दीन ने। खिलजी वंश का स्थापन स्थापक था जलालुद्दीन ने और बिहार वंश को जीता था जलालुद्दीन ने। और जलालुद्दीन ने ही अलाउद्दीन अलाउद्दीन ने सॉरी अलाउद्दीन ने बिहार वंश को जीता था और जलालुद्दीन संस्थापक है खिलजी वंश का। सॉरी, यहाँ पर कुछ मिस्टेक हो गई थी, आप समझ सकते हैं, कुछ पढ़ाते हुए मिस्टेक हो गई थी, सॉरी कर माफ़ कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगल काल में सर्वप्रथम किस शहर में अंग्रेजों ने अपने कारखाने स्थापित किए थे? मुगल काल में सर्वप्रथम अंग्रेज ने किस शहर में अपने कारखाने स्थापित किए थे? तो उसका राइट आंसर ऑप्शन डी, मुसलमानों ने सर्वप्रथम सूरत में अपने कारखाने स्थापित किए थे। लेकिन आपको ये पता होगा कि उन्होंने पूर्व में तो सूरत में स्थापित किए थे, पश्चिम में तो पूर्व में, लेकिन पूर्व में मछलीपट्टनम में स्थापित किए थे। आपको ये भी याद रखना है, क्योंकि चाची इनसे भी पूछ लेती है। पूर्व में मुसली मसूलीपट्टनम में और पश्चिम में सूरत में स्थापित किए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहली सहायक संधि कौन सी थी? तो इनमें से किसके साथ पहली सहायक संधि हुई थी? तो राइट आंसर है ऑप्शन बी निजाम, यानी कि हैदराबाद का शासक था निजाम, और इन्हीं के साथ पहली सहायक संधि हुई थी सत्रह सौ अट्ठानवे में, और सहायक संधि की शुरुआत की थी लॉर्ड वेलजली ने। आपको ये भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके शासनकाल में प्रथम चीनी यात्री भारत में आया था? तो इनमें से किसके शासनकाल में प्रथम चीनी यात्री भारत में आया था? तो राइट आंसर है ऑप्शन डी, चंद्रगुप्त द्वितीय के शासन में फाह्यान फाह्यान नामक चीनी यात्री भारत में आया था। और चंद्रगुप्त द्वितीय को विक्रमादित्य भी कहा जाता है और इसके शासनकाल को स्वर्ण काल भी कहा जाता है, क्योंकि इसके शासनकाल में जनता का विकास हुआ और जनता बहुत ही खुश थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित मुगल शासकों में से किसे प्रिंस ऑफ बिल्डर्स के नाम से भी पुकारा जाता है? तो इनमें से किस शासक को कहा जाता है? तो right answer option C, Shahjahan को प्रिंस ऑफ बिल्डर्स भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1905 में सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी को किसने आरंभ किया था? तो किसने किया था? तो right answer option A, Gopal Krishna Gokhale ने सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी को शुरू किया था 1905 में, और ये महात्मा गांधी की गुरु भी, आपको ये भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? तो right answer option B, S C Bose या सुभाष चंद्र बोस ने दिल्ली चलो का नारा दिया था। और यह नारा दिया था 5 जुलाई 1943 को सिंगापुर में नारा दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कांड के कारण असहयोग आंदोलन बंद करना पड़ा था? तो किस कांड के कारण असहयोग आंदोलन बंद करना पड़ा? तो राइट आंसर ऑप्शन ए, चोरा चोरी कांड के कारण असहयोग आंदोलन बंद करना पड़ा। 1 अगस्त 1920 को असहयोग आंदोलन शुरू किया था, लेकिन पाँच फरवरी पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस को चोरा चोरी गोरखपुर के चोरा चोरी कांड हो गया था और उसके बाद इस आंदोलन को ग्यारह बारह फरवरी को बंद कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सीमांत गांधी के नाम से भी जाना जाता है? तो इनमें से किसको सीमांत गांधी के नाम से भी जाना जाता है? तो right answer option C, Khan Abdul Ghaffar को सीमांत गांधी के नाम से भी जाना जाता है। और इन्होंने 1930 में खुदाई खिदमतगार संगठन की स्थापना भी की थी। और ये पहले विदेशी है जिन्होंने भारतीय भारत रत्न पुरस्कार भी सम्मानित मिल चुका है। क्वेश्चन नंबर साठ है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन सी थी इनमें से? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, एनी बेसेंट भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी। ये कब बनी थी प्रथम महिला अध्यक्ष? तो ये बनी थी 1917 में, कलकत्ता अधिवेशन में इन्हें अध्यक्ष चुना गया था। और ये सरोजनी नायडू है, ये भी प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष बन चुकी है। ये बनी थी 1925 में कानपुर अधिवेशन में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का प्रमाणिक समय किस स्थान से निश्चित किया जाता है? तो भारत का जो भी प्रमाणिक समय है वो किस स्थान से निश्चित या तय किया जाता है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद से इसको निश्चित या तय किया जाता है, क्योंकि यही से ग्रीनविच रेखा गुजरती है। भूपृष्ठ का कितना प्रतिशत भाग अवसादी शैलों से ढका हुआ है? तो भूपृष्ठ के कितना भाग अवसादी शैलों से ढका हुआ है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी, पचहत्तर प्रतिशत भाग अवसादी शैलों से ढका हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोयला किस चट्टान में पाया जाता है? तो कोयला किस चट्टान में पाया जाता है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, यह परतदार चट्टानों में पाया जाता है कोयला। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन कायांतरित शैल है? इनमें से कायांतरित शैल का उदाहरण कौन सा है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी, संगमरमर एक कायांतरित शैल है। और एक कायांतरित शैल क्या होती है? जो दाब व ताप से मिलकर बनती है उसे कायांतरित शैल कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रृंखला विश्व में सबसे बड़ी है? तो इनमें से कौन सी पर्वत श्रृंखला सब विश्व में सबसे बड़ी है? तो right answer option A, Andes पर्वतमाला विश्व की सबसे बड़ी पर्वतमाला। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये कंप्यूटर क्वेश्चन हो चुके हैं क्योंकि एचएससी अपने एग्जाम में कंप्यूटर से भी क्वेश्चन पूछती है। प्रमुख मेमोरी किसके समन्वय से काम करती है? तो किसके समन्वय से काम करती है प्रमुख मेमोरी? तो राइट आंसर ऑप्शन डी, ये सीपीयू के समन्वय से काम करती है, क्यों सीपीयू को कंप्यूटर का मस्तिष्क भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइक्रो माइक्रो प्रोसेसर जो कंप्यूटर का मस्तिष्क होता है उसे कहा जाता है, उसे क्या कहा जाता है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी, उसे माइक्रोचिप भी कहा जाता है। माइक्रो प्रोसेसर को माइक्रोचिप भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर द्वारा प्रोड्यूस किया गया परिणाम क्या होता है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, आउटपुट। यानी कि कंप्यूटर जो भी परिणाम देता है उन्हें हम आउटपुट ही कहते हैं, यानी कि जो हमें लास्ट में मिलता है वो आउटपुट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किया जाता है, तो किसके द्वारा इनपुट का आउटपुट के रूप में रूपांतरण किया जाता है? तो right answer option B, CPU के द्वारा ही इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोसेस डेटा को क्या कहते हैं? जो भी प्रोसेस डाटा होता है, प्रोसेस डाटा होता है उसे क्या कहते हैं? तो राइट आंसर ऑप्शन बी, उसे प्रोसेस, यानी कि जो भी डाटा प्रोसेस्ड है यानी कि चल रहा है उसे तो प्रोसेस कहा जाता है। ये क्वेश्चन एचएससी पूछ चुकी है और दोबारा भी पूछ सकती है क्योंकि ये इंपॉर्टेंट जानकारी जो आपको विचलित कर सकते हैं। अब हिंदी क्वेश्चन शुरू हो गए क्योंकि हिंदी महत्वपूर्ण रोल अदा करती है आपके सिलेक्शन के लिए, क्योंकि हिंदी से सात से दस क्वेश्चन पूछ जाते हैं जो आपको सिलेक्शन को पक्का करवा सकती है। चिड़िया शब्द का बहुवचन क्या होता है? तो आपको बताना है कि चिड़िया शब्द का बहुवचन क्या होता है।
तो वैसे ही चिड़िया शब्द वैसे ही बहुवचन है, लेकिन इसमें अंकी बिंदी और ला जाता है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए, चिड़िया में या के ऊपर ऐसे अंकी बिंदी ला जाता है चिड़िया हो जाता है, चिड़ियों नहीं होता, चिड़िया। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिन शब्दों के अंत में अ आता है उन्हें क्या कहते हैं? जिन शब्दों के अंत में अ आता है उसे क्या कहते हैं? तो राइट आंसर ऑप्शन डी, उसे अकारांत कहा जाता है, जिन शब्दों के अंत में अ आता है। दोस्तों कमेंट करके जरूर बताना कि आपके कितने क्वेश्चन ठीक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से उच्चारण स्थान के आधार पर मूर्धन्य व्यंजन बताइए। मूर्धन्य व्यंजन क्या होते हैं? कि जिन वचनों का उच्चारण करते समय जीभ मुड़कर तालु को छू जाए तो उन्हें कहते हैं मूर्धन्य। तो ऐसे शब्द कौन से है? तो ऑप्शन सी ड और ड, ये आप उच्चारण करके देख लेना, हमारी जीभ मुड़कर तालु से लग जाएगी, ड और ड। तो नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्रगुप्त समुद्रगुप्त भारत का नेपोलियन था। यह नेपोलियन किस प्रकार की संज्ञा का उदाहरण है? तो इनमें से नेपोलियन किस प्रकार की संज्ञा का उदाहरण है? तो समुद्र भारत का नेपोलियन है किसे किसने कहा था? तो विसेंट स्मिथ ने कहा था कि समुद्रगुप्त भारत का नेपोलियन है, विसेंट स्मिथ ने। तो किस प्रकार की संज्ञा है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है जातिवाचक संज्ञा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्धिहीन शब्द उदा व्याकरण की दृष्टि से किस वर्ग में आता है? तो बुद्धिहीन क्या होता है इनमें से? तो राइट आंसर ऑप्शन सी बुद्धिहीन विशेषण है, क्योंकि मोहन बुद्धिहीन है, यह किसी की विशेषता आती है कि मोहन बुद्धिहीन है, मोहन की विशेषता आती है। अगर यहाँ पर मोहन पूछ लिया जाता तो मोहन संज्ञा हो जाता, लेकिन बुद्धिहीन विशेषता होती है विशेषण है, तो इसे बुद्धिहीन विशेषण की कैटेगरी में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन तद्भव शब्द है? इनमें से तद्भव शब्द कौन है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी सूरज। तद्भव वो शब्द होती है जो संस्कृत भाषा में में से शुद्ध करके या बदल के हिंदी में प्रयुक्त किया जाता है, और तत्सम शब्द होते हैं जो संस्कृत से ज्यों के ज्यों हिंदी में प्रयोग किए जाते हैं। और इसका तत्सम क्या होगा? तो तत्सम में कहते हैं सूर्य और हिंदी में कहते हैं सूरज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उक्त शब्द का विलोम क्या है? उक्त शब्द का विलोम क्या है? तो राइट आंसर है ऑप्शन ए अनुयुक्त। उक्त का अनुयुक्त होगा, अगर उपयुक्त का पूछ ले तो उपयुक्त का विलोम होगा अनुयुक्त, आपको ये भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से देवता का पर्यायवाची नहीं है। इनमें से एक देवता का पर्यायवाची नहीं है और सारे तीनों पर्यायवाची देवता के, तो इनमें से नहीं है उसको बताना, तो कौन सा नहीं है? <clears throat> तो इसका राइट आंसर होगा <clears throat> ऑप्शन सी कीकर।